तुम्हारे काम का जो उद्देश्य है और गीताकार का जो उद्देश्य है, वो उद्देश्य ही मात्र भिन्न नहीं, बल्कि दो अलग अलग आयामों में है। गीता कही गई है अर्जुन को भ्रम, मोह, लोभ, देह भाव, ममत्व से मुक्त करने के लिए। ये गीताकार का, krishna का उद्देश्य है कि अर्जुन तू व्यर्थ ही अपने आप को कर्ता समझ रहा है, अर्जुन तेरी व्यर्थ ही कर्म से आसक्ति है, अर्जुन तू व्यर्थ ही संसार से, संसारियों से और अपने प्रियजनों से रिश्ता जोड़े बैठा है। अर्जुन तू समझ ही नहीं रहा कि तू कौन है और सब मनुष्य जाति कौन है। अर्जुन तू जान ही नहीं रहा है परम तत्व को, सत्य को। ये सब समझाना उद्देश्य है गीता का। इस उद्देश्य से कही गई थी गीता कि अर्जुन मुक्त हो जाए उन सब चीज़ों से जो व्यर्थ की हैं। और जो लोग management में लगे हुए हैं उनका क्या उद्देश्य है? वो इसलिए management में लगे हुए हैं ताकि वो देह भाव से मुक्त हो सकें। उनकी जो संस्थाएं हैं, कंपनियां हैं, वो इसलिए काम कर रही हैं कि लोगों के मन से अहम का अंधकार हटे, कि लोगों में कर्ता भाव दूर हो। मह, मद, ममत्व, मोह, इन सब से उन संस्थाओं के ग्राहकों को निवृत्ति मिले, ऐसा मकसद होता है इन संस्थाओं का और कंपनियों का? नहीं, ऐसा तो मकसद नहीं होता। अब krishna का उद्देश्य है अर्जुन को सीख देने का कि अर्जुन को दुनिया के बंधनों से निजात मिले। और krishna की गीता का दुरुपयोग किया जा रहा है एक ऐसी कंपनी में जो चाह रही है कि किसी तरीके से अपना माल ज़्यादा से ज़्यादा ग्राहकों को बेच सके, या जो चाह रही है कि किसी तरीके से अपने सब कर्मचारियों को प्रोत्साहित रख सके कि चलो जाओ और उत्पादन करो और माल बेचो, दुनिया में आगे बढ़ो।
एक नंबर कहलाओ, जो तुम्हारी प्रतिद्वंदी कंपनी है उससे आगे निकल जाओ, ज़्यादा पैसा कमाओगे तभी तो तुम्हारे परिवार की तरक्की होगी ना। थोड़ा सा और अगर तुम काम करोगे तो संस्था के भीतर तुमको प्रोन्नति दे देंगे, देखो इससे तुम्हारी कीर्ति में बढ़ोतरी होगी। फिर दुनिया के ही जाल में लिपटे रहने और दूसरों को भी लपेट लेने, फांस लेने का पूरा आयोजन है ज़्यादातर वाणिज्यिक कमर्शियल संस्थाएं। उनमें गीता का उपयोग हो कैसे सकता है? वो संस्था काम कर रही है कि बंधन बने रहें। वो संस्था मर जाएगी अगर बंधन खुल गए, टूट गए। और गीता है ही इसीलिए कि बंधन खुले टूटे। वो संस्था गीता का समुचित सदुपयोग कर कैसे लेगी? तो निश्चित रूप से वहाँ गीता जाएगी तो उसमें से कुछ दो चार शब्द उठाए जाएंगे, कुछ इधर उधर की बातें ले ली जाएंगी, श्लोकों का अर्थ का अनर्थ किया जाएगा, झूठे संदर्भ खड़े करके या तो कर्मचारियों को या ग्राहकों को कुछ घुट्टी पिलाई जाएगी। बात समझ में आ रही है? ये जितनी मूर्खतापूर्ण बात है उससे कहीं ज़्यादा ये पतित और दुष्टतापूर्ण बात है। Management principles from the Bhagavad Gita, इस तरह के लेख भी बहुत होंगे, किताबें भी छप गई होंगी, सेमिनार्स भी होते होंगे, वार्ताएं, प्रवचन, कॉन्फ्रेंसेस, टॉक्स भी होते होंगे। जहाँ कहीं इस तरह की कोई चीज़ होते देखना, समझ लेना कि कोई बिल्कुल पिशाच है जिसने देववाणी को भी बाजार की खातिर बेच दिया। krishna जो बोल रहे हैं इसलिए बोल रहे हैं क्या कि तुम्हारा माल बाजार में ज़्यादा आसानी से बिके?
एक कंपनी क्या होती है? जब आप management की बात करते हैं, अट्ठानवे निन्यानवे प्रतिशत जिसको आप management कहते हैं उसका उपयोग कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशंस में ही होता है। हम्म? अब वैसे तो management का उपयोग सरकार में भी हो सकता है, अस्पतालों में भी हो सकता है, जो लाभ रहित नॉन प्रॉफिट सेक्टर है वहाँ भी हो सकता है। पर अगर आप किसी प्रबंधन संस्थान में जाएंगे, हम्म, किसी भी management इंस्टीट्यूशन की प्लेसमेंट सेल में चले जाएं और वहाँ पता करें तो आपको पता चलेगा कि निन्यानवे प्रतिशत प्लेसमेंट तो management ग्रेजुएट्स का फॉर प्रॉफिट बिजनेसेस में ही होता है। हम्म? ऐसी कंपनियों में उनकी नियुक्ति होती है जो लाभ यानी मुनाफे के लिए ही चल रही हैं। तो मतलब व्यवहारिक रूप से देखें तो management और मुनाफा एक दूसरे के पर्याय हैं। निन्यानवे प्रतिशत ऐसा ही है। कोई एकाध परसेंट कोई management ग्रेजुएट होते होंगे जो मुनाफा कमाने की जगह किसी और क्षेत्र में निकलते होंगे। तो साहब एक कंपनी है, कोई प्राइवेट लिमिटेड है, जो पहली चीज़ सिखाई जाती है या कम से कम सिखाई जानी चाहिए वो है कि a company exists for the sake of the shareholders. ये जो कंपनी नाम की इकाई है, एंटिटी है, इसके अस्तित्वमान होने का औचित्य क्या है, ये है ही क्यों? तो उसका बड़ा सीधा सिद्धांत होता है management में कि कंपनी इसलिए है ताकि उसके जो शेयर होल्डर्स हैं, शेयर धारक हैं, उनके मुनाफे को अधिकाधिक किया जा सके, उनके मुनाफे को मैक्सिमाइज किया जा सके, बस इसलिए है। तो जब आप कहते हैं कि आपको management करना है तो आप वास्तव में क्या कर रहे हो? जब आप एक कंपनी में जा रहे हो मैनेजर बन के, management एक्सपर्ट या कंसल्टेंट बन के, तो आप वास्तव में वहाँ क्या करने जा रहे हो? क्योंकि कंपनी की तो हस्ती का ही एक ही मकसद है कि इसके जो शेयर होल्डर हों उनकी जेबें गर्म करनी है, भरनी है। तो कुल management का फिर मकसद क्या हुआ?
हाँ, कुछ लोग हैं दो चार पांच, उनका मुनाफा बढ़ता रहना चाहिए। आप पलट के तर्क कर सकते हैं, आप कह सकते हैं कि साहब पब्लिक ऑर्गेनाइजेशंस भी तो होते हैं जिनके लाखों शेयर होल्डर होते हैं, तो वहाँ पे अगर management अच्छा हो रहा है तो जन सामान्य को फ़ायदा होता है, इतनी सारी जनता है, उन सब ने जो शेयर खरीद रखे होते हैं सबको मुनाफा होता है। हाँ, वो सब होता है, पर वो बहुत बाद की बात है। तुम्हारे पास होंगे किसी बड़ी कंपनी के सौ शेयर, लाला जी के पास हैं उसी कंपनी के चालीस लाख शेयर, तो तुम्हें जो मुनाफा हो रहा है और लाला जी को जो मुनाफा हो रहा है उसकी तुम क्या तुल तुलना कर रहे हो? अर्जुन को krishna गीता इसलिए पढ़ा रहे थे ताकि अर्जुन की जेब गर्म हो जाए। बोलो, अर्जुन से तो वो साफ कह रहे थे, अर्जुन तू ही नहीं है, तेरी जेब कहाँ से बचेगी, मैं ही मैं हूं। अब यहां जो संस्था चल रही है जिसमें management की बात हो रही है, वहां लाला जी ही लाला जी हैं, और लाला जी को krishna से कोई लेना देना नहीं, गीता उनके लिए प्राणघातक है। वास्तव में अगर उनके कर्मचारियों और ग्राहकों को गीता समझ में आ जाए तो लाला जी की ये जो कंपनी है, दुकान है, ये चलनी बंद हो जाए।